स्लाम अलेकुम फ्रेंजर मैं यासेर जमील ऑलखेर गोड़ फारमिंग झाल सिहेज्ज है आज की वीडियो जो है वो गोड़ फार्मिंग बिजनस प्लैन की सीरीस की इस Three वीडियो है यह नमबर पोर है यह देख रहे हैं आप जैसे कि मेरे पास यह दो बक्तियां हैं जोड़वां एक ही प्रेंट की एक ही नसल की तो यह अभी मैं पिछले दिनों लेकर आया था आप सब को मालूम है यह दोनों बक्तियां गबन थी और इन्हों ने विदिन आवीक जो है अप मेरे फार्म एनने के बाद इन्होंने यह बच्चे दिये है एक यह है और बैक जोां आगे को अगे एक बख्री के तो दो दोबच्चे थे यह उसका भाई था को जो जा रहा गे वीजारा मर गया और एक बक्री ने ये जो है बच्ची दी थी तो ये विदिना वीग जो है ये मेरे फॉर्म पे तीन बच्चों का इदाफ़ा हो गया था जो कि बदकिस्मती से एक का इंतिकाल हो गया तो एक प्लाइन ये भी है कि आप इसी तरह से गबन बक्रियों की खरीदारी करें मुनासिब की मिली साड़े तेरहाजार रुपे की एक बक्री थी तो ये गबन थी और फॉर्म प्याने के बच्चे दे दिया अब ये जो है एक महीने के बाद ये दुबारा ही पर आ जाएंगी और फिर उनको हम अपने बक्रियों से बीड करवाएंगे उनकी तो प्लाइन ये है कि ये एक महीने के बाद हीट पर आने के बाद ये दुबारा गबन हो जाएंगी इन्शाल्ला और जब ये दूसरा सुआ देंगी मतलब मजीद पांच महीने के बाद तो इनके जो बच्चे हैं वो भी बड़े हो चुके होंगे छे-चे महीने के तो इस तरह से जो है आप अपने जानवरों की तादाद जो है वो रापिटली बढ़ा सकते हैं कि बच्चे भी बढ़ रहे हैं और इनका इस पक्तियां जो है दुबारा गबन होने के बाद बच्चे भी दे जाती है छे महीने के अंदर तो ये भी तरीका है फिर आप इनके बच्चों को बेच भी सकते हैं छे-छे महीने की उमर में या चाहें तो उनको फॉर्म पे रखें तो इस तरह से जो है फॉर्म में अपने जानवों की तादाद शुरू में बढ़ाई जाए तेजी से और फिर उसके बाद जो है एक साल के बाद फिर जब बच्चों की तादाद बढ़े तो उनको मार्केट में बेचा जाए तो फ्रेंड्स ये भी एक तरीका है ये भी एक प्लान है लेकिन इसमें एक चीज और भी है कि प्लान तो बहुत अच्छा है और मैंने इस पैमल भी क की आए आप देख भी सकते हैं तो लेकिन यह एक है कि आज कल जैसे के गर्मिया शुरू हो रही है तो बजाए इसके के आप गबन बक्रियां लेकर आएं तो उसमें यह होता है कि जब बच्चे पैदा होते हैं तो वो तो शुरू में तन मैंने जा है वो मा के दूर्ट पर लगे भी होते हैं और उनकी मौटेलिटी के चांसे होते हैं तो इसलिए इन दिनों में जो है यह जो अभी सीजन है मार्च का माईना खता होने वाला है तो अब क्योंके गर्मी होगी तो इसलिए में प्रिफर महीं करूंगा कि गबन बक्रियों को लाया जाए यह प्लैन जो है यह सर्डियों के सीजन में ठीक है, अमातलब यह कि जैसे कि सब्टेंबर में या उक्टूबर के महीने में गबन बक्रियां लाकर और उनके से बच्चे और लेकर उनको दुबारा गबन किया जाए, यहां फिर यह है कि अपना यह जो है, जो मैई-जून का जो महीना है, जून का महीना जो है, उस में लेकर आए जाए जाए, बच्चों को, माई जून में तो सकत गर्मी होती है तो यह कि जनवरी के महीने में जैसा कि में दो बक्रियों को लेकर आया था पिछले महीने तो वो भी सूटबल है तो अब जैसे यह गर्मिया आ रही है तो उसमें जहां मैं प्रिफरने करूंगा तो उसके लिए जहां अभी मेरे पास एक और प्लान है बिस्नेस प्लान नंबर फाइफ उसमें मैं आपको सजेस्ट करूंगा उस प्लान को आप जरूर देखें तो इन्शाला ताला जहां वो भी एक असान तरीका है और अच्छा तरीका है बिस्नेस का गोड़ फार्मिंग से तो फ्रेंड्स उमीद है कि आपको मेरा यह आइडिया पसंद आया होगा और यह वीडियो मेरी पसंद आई होगी तो इंशाला ताला अगली वीडियो में मिलेंगे अला आफिस